दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली बड़ी खबर, बिहार में 6 अक्टूबर तक बारिश का अलर्ट। 38 जिलों में तेज हवा के साथ बारिश के आसार, गरज के साथ बिजली गिरने की भी संभावना। जी हां, मौसम विभाग ने 6 अक्टूबर तक पूरे बिहार में तेज हवा के साथ बारिश और आकाशीय बिजली गिरने का अलर्ट जारी किया है। इस दौरान कई जिलों में भारी से अति भारी बारिश का भी अलर्ट है। विभाग का कहना है कि पोस्ट मानसून का जो सिस्टम एक्टिव हुआ है उसके प्रभाव से अगले 24 घंटे में उत्तर बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार में गरज के साथ बिजली गिरने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर में भारी से बहुत भारी वर्षा की संभावना है, जबकि पश्चिम चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, वैशाली, दरभंगा, मधुबनी और समस्तीपुर में भारी वर्षा का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले 36 घंटे के दौरान राज्य में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलेगी। इसके 60 किलोमीटर प्रति घंटे होने का भी अनुमान है। अगली बड़ी खबर, आरजेडी ने लालू की सहमति पर उपचुनाव में दोनों सीटों पर उतारे उम्मीदवार। जी हां, बिहार में महागठबंधन के टूटने की पूरी संभावना है। आरजेडी ने विधानसभा उपचुनाव के लिए दोनों सीटों पर उम्मीदवार तय कर लिए हैं, जबकि महागठबंधन के मुताबिक कुशेश्वर स्थान से कांग्रेस को चुनाव लड़ना था और तारापुर से आरजेडी को, लेकिन आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की सहमति पर पार्टी ने दोनों ही सीटों से अपने उम्मीदवार तय कर लिया है। प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि कुशेश्वर स्थान से गणेश भारती आरजेडी की तरफ से उम्मीदवार होंगे, वहीं तारापुर से अरुण कुमार शाह चुनाव लड़ेंगे। दूसरी तरफ नाराज कांग्रेस उपचुनाव में आरजेडी को देगी टक्कर। राजद ने बिना किसी समझौता के कुशेश्वर स्थान से उतारा उम्मीदवार। कांग्रेस ने कहा, तारापुर समेत दोनों सीटों पर हम भी देंगे प्रत्याशी। जी हां, कांग्रेस विधायक दल के नेता अजित शर्मा ने मीडिया से कहा कि कुशेश्वर स्थान हमारी सीट थी, पर राजद ने वहां से अपना उम्मीदवार उतार दिया है, तो अब कांग्रेस में तारापुर और कुशेश्वर स्थान दोनों ही सीटों पर अपना उम्मीदवार उतारेगी। इधर अब राजद और कांग्रेस की ओर से दोनों ही सीट पर अपने उम्मीदवार उतारने के बाद दोनों ही पार्टियों के बीच स्थिति हो गई है। वहीं अगर महागठबंधन के बीच टकराव कायम रहा और राजद ने अपना उम्मीदवार कुशेश्वर स्थान से वापस नहीं लिया तो राजद कांग्रेस आमने सामने होंगे और इसका सीधा फायदा जेडीयू को मिल सकता है। इसीलिए यह भी संभव है कि राजद और कांग्रेस के नेता आपस में बातचीत करें।
अगली बड़ी खबर, बिहार में गाड़ी चलाना और खाना बनाना हुआ महँगा, सीएनजी में दो और पीएनजी में एक रुपया बढ़ा। जी हाँ, बिहार में अब सीएनजी से गाड़ी चलाना और पीएनजी से घर का खाना महँगा हो गया है। पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस की कीमत बढ़ने के बाद कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस यानी कि सीएनजी और पाइप्ड नेचुरल गैस यानी कि पीएनजी की कीमतों में बढ़ोतरी हो गई है। नई दरें तत्काल प्रभाव से पटना में लागू हो गया है। सीएनजी तिरसठ रुपये नब्बे पैसे प्रति किलो की जगह अब पैंसठ रुपये नब्बे पैसे प्रति किलो पटना स्थित सीएनजी स्टेशन पर मिलेगी। इसी तरह घरों में पहुँचने वाले पीएनजी की आपूर्ति कीमत तीस रुपये साठ पैसे प्रति घन मीटर की जगह अब इकतीस रुपये साठ पैसे प्रति घन मीटर मिलेगी। बड़ी खबर, देश में टीकाकरण के मामले में पहले नंबर पर पहुँचा पटना। गांधी जयंती पर एक लाख से ज्यादा लोगों को लगी वैक्सीन। जी हां, गांधी जयंती पर देश भर में 2 अक्टूबर को कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण अभियान चलाया गया था। इसमें देश में सबसे अधिक टीकाकरण पटना में हुआ है। यह शनिवार को एक लाख चौरासी हजार दो सौ तिहत्तर लोगों को टीका लगाया गया, जो देश में सबसे अधिक है। वहीं अगली बड़ी खबर, गांधी जयंती पर वैक्सीनेशन का महाअभियान, 26 लाख से अधिक लोगों को दिया गया कोरोना का टीका। जी हां, बिहार में गांधी जयंती के मौके पर चलाए गए कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत छब्बीस लाख चालीस हजार छह सौ इक्कीस व्यक्तियों को कोरोना टीका दिया गया। स्वास्थ्य विभाग द्वारा यह आंकड़ा रात आठ बजे तक कोविन पोर्टल पर अपलोड किया गया। सुबह सात बजे से पूरे राज्य में टीकाकरण महाअभियान की शुरुआत की गई थी। राज्य में कुल चौदह हजार आठ सौ सतासी टीकाकरण केंद्रों पर टीकाकरण अभियान का आयोजन किया गया था। अगली बड़ी खबर, एक नवंबर से शुरू होगी धान खरीद, किसानों को उससे पहले जमीन का ब्यौरा पोर्टल पर अपलोड करना होगा। जी हाँ, एक नवंबर से धान की खरीद शुरू होनी है। इसको देखते हुए सहकारिता विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। धान बेचने के इच्छुक किसानों को निबंधन कराने के लिए जानकारी दी जा रही है। निबंधन के समय ही किसानों को जमीन का पूरा ब्यौरा पोर्टल पर अपलोड करना होगा। आपको बता दें कि पिछले साल साठ हजार टन धान खरीद का लक्ष्य जिलों को मिला था। इस बार लक्ष्य तो अभी तक मिला ही नहीं। जिला सहकारिता पदाधिकारी ने सभी प्रमंडल सहकारिता प्रसार पदाधिकारी सह नोडल पदाधिकारी को पत्र भेजकर कहा है कि धान की खरीद एक नवंबर से इकतीस जनवरी तक होनी है। कहा गया कि कृषि विभाग में पंजीकृत किसानों को भूमि से संबंधित अभिलेखों को कृषि विभाग के पोर्टल पर अपलोड करना है। अगली बड़ी खबर, पटना से राजगीर, बोधगया, वैशाली, मुजफ्फरपुर और दरभंगा के लिए एसी इलेक्ट्रिक बस शुरू, जाने किराया क्या है। जी हाँ, बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की ओर से बौद्ध सर्किट के लिए विशेष रूप से पर्यावरण संरक्षण के दृष्टिकोण से इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन शुरू किया गया है। इसके साथ ही पटना से राजगीर, बोधगया, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर और दरभंगा जैसे शहरों के एसी इलेक्ट्रिक बस की भी सेवा शुरू की गई है। शनिवार को ही बांकीपुर बस डिपो से पटना से बोधगया वाया राजगीर एवं पटना से दरभंगा वाया वैशाली व मुजफ्फरपुर के लिए चलने वाले इलेक्ट्रिक बसों को उप मुख्यमंत्री रेणु देवी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में शिक्षा मंत्री विजय चौधरी एवं निगम प्रशासक श्याम किशोर भी मौजूद थे। आपके जानकारी के लिए बता दें कि पटना से राजगीर के लिए एक सौ अंठावन रुपये, बोधगया के लिए दो सौ चौरासी रुपये, वैशाली के लिए एक सौ पच्चीस रुपये, मुजफ्फरपुर के लिए एक सौ अंठावन रुपये, दरभंगा के लिए दो सौ चौरासी रुपये किराया तय किया गया है। अगली बड़ी खबर 18 महीने बाद खुल गया इंडो नेपाल बॉर्डर, बैरियर हटते ही खुशी से खिल उठे लोगों के चेहरे। जी हां, 18 महीने से बंद भारत नेपाल बॉर्डर पर्यटक वाहनों के लिए खोल दी गई है। अब भारतीय नागरिक अपनी कार, बाइक, टूरिस्ट वैन के साथ नेपाल जा सकते हैं। पहले कोरोना संक्रमण के कारण साइकिल और रिक्शा भी ले जाने की अनुमति नहीं थी। रविवार को जैसे ही भारतीय कार ने नेपाल में प्रवेश किया, नेपाली नागरिकों ने ताली बजाकर उनका स्वागत किया। अगली बड़ी खबर, बिहार में नदियों से सीधे बालू उठा पर रोक समाप्त, अब पुराने दर पर मिलेगा बालू। जी हाँ, पर्यावरण सुरक्षा को लेकर बरसात के मौसम में तीन माह तक नदियों से सीधे बालू उठा पर लगाया गया रोक अब समाप्त हो गया है। सोमवार से आम लोगों को अब पुराने दर पर ही नदी से सीधा बालू का उठाव किया जा सकेगा। आपको बता दें कि पर्यावरण को लेकर एक जुलाई से 30 सितंबर तक हर साल नदियों से सीधे बालू उठाव पर रोक लगाया जाता है। इसको लेकर जिले भर के सभी उनसठ बालू घाटों पर वाहनों की कतार लगनी शुरू हो गई है। बालू के स्टॉक पॉइंट से तीन माह तक लोगों को बालू आपूर्ति की गई थी। अब नदियों से बालू उठाव का रास्ता साफ होते ही बालू के लिए नदियों में वाहनों का जमावड़ा लगने लगा है। बड़ी खबर, बिहार में जल्द ही डाकघरों में भी मिलेगी रेल टिकट की सुविधा, कई डाकघर में खोले जाएंगे रिजर्वेशन काउंटर। जी हां, डाक विभाग ने अपने ग्राहकों के लिए एक से एक बढ़कर योजनाओं का लाभ दिया है। डाक विभाग ने लोगों को जातीय आय, ड्राइविंग लाइसेंस, गंगा जल, सुकन्या समृद्धि योजना, पेंशन योजना, तिलकुट मखाना व अन्य योजनाओं का लाभ दिया है। लेकिन अब डाक विभाग रेलवे आरक्षण टिकट भी देने का फैसला किया है। रेलवे के आरक्षित टिकट पर यात्रा करने वालों के लिए यह अच्छी खबर है। केंद्र सरकार की दो एजेंसी आईआरसीटीसी व डाक विभाग के बीच हुए समझौते के आधार पर अब डाकघरों से भी रेलवे टिकट खरीद सकते हैं। इसके लिए फॉर्म भरना होगा। फॉर्म भरने के बाद जैसे ही रिजर्वेशन काउंटर पर सुविधा मिलती थी, वैसे ही डाकघरों के काउंटर पर सुविधा मिलना शुरू हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, भवानीपुर से सीएम ममता बनर्जी की जबरदस्त जीत, प्रियंका टिबरेवाल को अंठावन हजार वोटों से हराया। जी हां, पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी ने भवानीपुर विधानसभा उपचुनाव में अपने करीबी प्रतिद्वंदी भाजपा उम्मीदवार प्रियंका टिबरेवाल को अंठावन हजार से अधिक वोटों से हरा दिया है। अंतिम राउंड की काउंटिंग के बाद ममता ने अंठावन हजार तीन सौ नवासी मतों के अंतर से जीत दर्ज की। बता दें कि भवानीपुर विधानसभा सीट ममता बनर्जी की परंपरागत सीट है।
टीएमसी प्रमुख लंबे समय से इस सीट का प्रतिनिधित्व करती आई है। इस उपचुनाव में ममता बनर्जी को कुल चौरासी हजार सात सौ नौ वोट मिले, जबकि बीजेपी की प्रियंका टिबरेवाल को छब्बीस हजार तीन सौ बीस वोट मिले। बड़ी खबर, बिहार में अगले चार साल में इक्कीस नए मेडिकल कॉलेज खुलेंगे, मंत्री मंगल पांडे का बड़ा ऐलान। जी हां, सूबे के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने रविवार को किशनगंज में कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सहयोग से सूबे की स्वास्थ्य सेवा को लगातार बेहतर बनाने का प्रयास चल रहा है। वर्ष 2025 तक राज्य में 21 नए मेडिकल कॉलेज खुलेंगे। वे एमजीएम मेडिकल कॉलेज में पत्रकारों से बात कर रहे थे, तभी ये बातें बोली है। साथ ही स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि राज्य में चिकित्सा सेवा के साथ चिकित्सा शिक्षा भी कैसे बेहतर हो, इस पर काम किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, शाहरुख खान के बेटे पर कोर्ट का आदेश, एक दिन की रिमांड पर भेजे गए आर्यन खान, आज होगी बेल पर सुनवाई। जी हां, ड्रग केस में गिरफ्तार किए गए आर्यन खान को एक दिन के एनसीबी की रिमांड पर भेज दिया गया है। मुंबई की एक कोर्ट में उनकी पेशी के बाद एनसीबी ने दो दिन का रिमांड मांगा था। कोर्ट ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद आर्यन खान समेत तीन अभियुक्तों को एक दिन की रिमांड पर भेजने का कल फैसला किया था। कोर्ट में एनसीबी ने दावा किया है कि उसे ड्रग्स सप्लाई को लेकर अहम सुराग मिले हैं, जिसकी छानबीन के लिए समय चाहिए। आर्यन खान बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान के बेटे हैं। आपको बता दें कि शाहरुख खान के बेटे आर्यन को एनसीबी ने ड्रग केस में अरेस्ट किया है। शनिवार की देर रात आर्यन खान को एक रेव पार्टी से हिरासत में लिया गया था। पूछताछ के बाद नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने रविवार को आर्यन के साथ साथ उसके दोस्त अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमीचा को भी गिरफ्तार कर लिया था। बताया जा रहा है कि आर्यन, अरबाज और मुनमुन के पास से तेरह ग्राम कोकीन, पाँच ग्राम एमडी, इक्कीस ग्राम चरस, एमडीएमए की बाईस गोलियां और एक लाख तैंतीस हजार रुपये मिले हैं। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू में जुलाई 2021 सत्र की नामांकन तिथि आठवीं बार बढ़ाई, अब 11 अक्टूबर तक कराएं एडमिशन। जी हां, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय ने जुलाई 2021 सत्र में एक बार फिर स्नातकोत्तर, स्नातक, पीजी डिप्लोमा, डिप्लोमा में नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। अब अभ्यर्थी 11 अक्टूबर तक अपना नामांकन करा सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आरजेडी के द्वारा विधानसभा उपचुनाव में दोनों सीटों पर उम्मीदवार उतारने का फैसला सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।